Everyone, welcome back to my YouTube channel Learning Vk Aptitude. आज हम लोग KGMU से रिलेटेड संपूर्ण जानकारी एक वीडियो के माध्यम से देखेंगे कि KGMU से BSc NURSING कैसे किया जाए, KGMU में BSc NURSING की सीटें कितनी हैं, जो BSc NURSING की सीटें कितनी हैं, और BSc NURSING के लिए KGMU का टोटल 4 ईयर का फीस कितना लगेगा, उसके बाद हॉस्टल की सुविधा किसको मिलेगी, क्या-क्या फैसिलिटी है, कट ऑफ कितना जाएगा, इन सभी से रिलेटेड हम आज एक वीडियो के माध्यम से कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम KGMU के बारे में कुछ जान लेते हैं, इसके इतिहास के बारे में, क्योंकि देखिए जो हमारी पसंदीदा चीज़ है उसके बारे में हमें जानना अति आवश्यक है। तो सबसे पहले हम इसके इतिहास के बारे में जानते हैं थोड़ा। देखिए इत-, इसके बारे में अगर हम, अ, समझें, समझ लीजिए हमारे बारे में दिया गया है, मतलब कि KGMU के बारे में। एक थे कर्नल डब्ल्यू सेल्बी और लेफ्टिनेंट कर्नल सी ए स्प्रासन। तो अगर इसके इतिहास के बारे में देखें तो देखिए दिया गया है कि 1870 में, 1870 में विजयनगर के महाराजा, जो विजयनगर के महाराजा ने सबसे पहले लखनऊ में एक मेडिकल कॉलेज शुरू करने का विचार रखा, लेकिन धन की कमी के कारण यह विचार अधूरा रह गया। 1905 में राजा सम्राट जॉर्ज पंचम, जो उस समय वेल्स के राजकुमार थे, वो लखनऊ की यात्रा पे आए थे। उन्होंने इस अवसर को मनाने के लिए एक कॉलेज की स्थापना के विचार को प्रेरित किया। इस अवसर को मनाने के इस बेहतरीन आदर्श के प्रवर्तक जहांगीर, जहांगीराबाद के दिवंगत राजा सर तसद्दुक रसूल खान थे, जिन्हें सर हरकोर्ट बटलर ने 1 दिसंबर 1905 को लिखा था। यह सोचना आपके लिए गर्व का विषय होगा कि इस तरह का पहला सुझाव आंदोलन आपकी ओर से बिल्कुल अनायास आया। लेकिन 22 मार्च 1906 को सरकार के सचिव यूपी के रजिस्ट्रेट इलाहाबाद विश्वविद्यालय को लिखा यह किंग जॉर्ज मेडिकल कॉलेज के फाउंडेशन के ग्राहकों की इच्छा है कि कॉलेज पूर्व में सर्वश्रेष्ठ होना चाहिए और यह सरकार का लक्ष्य होगा कि कॉलेज अपने छात्रों को सर्वश्रेष्ठ प्रदान करे। शिक्षा संभव है। इस परियोजना को सभी ने गर्मजोशी से लिया और आगरा और अवध के तालुकादारों और जमींदारों से राजसी दान दिया। सर हरकोर्ट बटलर स्वयं सदस्यता एकत्र करने की ऊर्जा और संगठन में अपनी प्रतिभा के कारण योजना की तीव्र परिपक्वता के लिए काफ़ी हद तक जिम्मेदार थे। तो इसके बारे में और देखिए, देख लेते हैं। तो देखिए ये इमेज है, ये KGMU का इमेज है। मैं आपको बता दूं, जब मैंने पहली बार KGMU देखा, मैं समझ ही नहीं पाया कि ये कॉलेज है कि ये एक टूरिस्ट प्लेस है।
मैं सही बता रहा हूँ, मैंने, मैं नहीं समझ पाया कि ये कॉलेज है कि टूरिस्ट प्लेस है, क्योंकि इसकी सुंदरता इतनी है और ये इतने क्षेत्रफल में फैला हुआ है कि क्या कहा जाए इसके बारे में। देखिए, जो हम लोग पढ़ रहे थे कि अब तक कॉलेज को इलाहाबाद विश्वविद्यालय से संबद्ध कर लिया गया था। इलाहाबाद विश्वविद्यालय से पहले संबद्ध था। 1922 में पहली बार सफल छात्रों को अब तक की तरह एमबीबीएस इलाहाबाद के बजाय एमबीबीएस लखनऊ की डिग्री दी गई। देख लीजिए, एमबीबीएस लखनऊ की डिग्री 1922 में दी गई। 1922 में KGMU से एमबीबीएस की डिग्री दी गई। उसके बाद ये देखिए कुछ इसकी तस्वीरें हैं। कॉलेज पूरा हो गया और पहले मेडिकल सत्र का काम अक्टूबर 1911 से शुरू हुआ। अक्टूबर 1911 से शुरू हुआ। हालांकि महामहिम सर जॉन प्रेस्कॉट हेवेल द्वारा कॉलेज भवन का औपचारिक उद्घाटन कब हुआ? औपचारिक उद्घाटन अक्टूबर उद्घाटन जो है 27 जनवरी 1912 तक नहीं हुआ था। 27 जनवरी 1912 तक नहीं हुआ था। ये देखिए King George medical college now university, इस समय यूनिवर्सिटी है। देखिए 1922 के बाद से कॉलेज और अस्पताल की कई दिशाओं में विस्तार हुआ। सूक्ष्म और स्थूल का एक व्यापक संग्रहालय। ये देखिए कुछ तस्वीरें हैं। उसके बाद ये इसके बारे में काफ़ी लिखा गया है, तो पूरी कहानी पढ़ना समझ लीजिए कि आप देख लीजिए कि कॉलेज का इतिहास कैसा रहा होगा। और ये किंग जॉर्ज मेडिकल कॉलेज जो है आप देख लीजिए कि कैसे क्या है। King George university medical university 1905 में स्थापित हुई। शाह मीना रोड चौक लखनऊ उत्तर प्रदेश में ये लोकेटेड है। उसके बाद देखिए ये लिखा है फाउंडेड 1905, गारंटेड ईयर 1916 2006। उसके बाद वित्तीय संचालन हेतु निविदा सूचना 19 जनवरी। ये बाकी कुछ ताज़ा खबरें लिखी गई हैं। तो अब इसके बारे में हम देखते हैं कि कैसे हम लोग bsc nursing कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। उस देखिए उससे पहले अगर हम KGMU के रैंकिंग, रैंकिंग की बात करें तो देखिए एन आई आर एफ 2023 के रैंकिंग के हिसाब से इसकी ओवरऑल सेवेंटी सेवन्थ रैंकिंग थी। यूनिवर्सिटीज़ के मामले में ये फोर्टी फाइव नंबर पर था और मेडिकल के मामले में ट्वेल्थ नंबर पर था। पूरे इंडिया में ट्वेल्थ नंबर पर था, यूपी में नहीं, पूरे इंडिया में। उसके बाद कुछ और चीज़ें देखिए। देखिए नैक ए, एक ग्रेड मिलता है, नैक ए ग्रेड यूनिवर्सिटी है। ये देखिए 2023 से अट्ठाईस तक ये नैक ए ग्रेड यूनिवर्सिटी है। उसके बाद इंडिया टुडे के सर्वे के अनुसार, इंडिया टुडे आप जानते होंगे, इंडिया टुडे के सर्वे के अनुसार ये मेडिकल में सेवन्थ पोजीशन है और डेंटल में सेकंड पोजीशन है इसका। और चीज़ें देखिए, देख लेते हैं। और आउटलुक, आउटलुक इसका क्या है यूनिवर्सिटीज़ का, इसका आउटलुक है मेडिकल में फोर्थ और डेंटल में सेकंड। ये सब चीज़ें मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये सब चीज़ें बहुत आवश्यक भी नहीं हैं, लेकिन हम लोगों को इसके बारे में जानना चाहिए।
अब देखिए हम देखेंगे कि इसमें कोर्सेज कौन कौन से हैं। देखिए अगर पाठ्यक्रम की बात की जाए KGMU में पाठ्यक्रम कौन कौन से हैं, तो पाठ्यक्रम आप देख लीजिए कौन कौन से हैं। इसमें MBBS है, MBBS है, देखिए MBBS हम लोगों ने देखा, इसमें MBBS है, BDS है, उसके बाद देखिए BSc nursing है। इन सभी से जो है टक्कर करता है BSc nursing. BSc radiotherapy है, पोस्ट ग्रेजुएशन में MD, MS, MDS, M Phil, MSc nursing, DM, उसके बाद MCH, MHA, MHPE। और कुछ डिप्लोमा कोर्सेज भी देखा जाए तो डिप्लोमा और सर्टिफिकेट कोर्सेज में क्या क्या हैं। देखिए diploma in dental hygiene, diploma dental mechanism, post doctorate certificate course, fellowship, paramedical course, PC, PNDT, CH, CCHN। उसके बाद रिसर्च प्रोग्राम में PhD प्रोग्राम है और MD PhD है। समझ लीजिए ऐसे प्रोग्राम हैं कि आपको किसी भी यूनिवर्सिटीज़ में नहीं देखने को मिलेंगे। ये देखिए कुछ व्यू है यूनिवर्सिटीज़ का जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए ये कुछ व्यू था यूनिवर्सिटी का। देखिए बात करें अगर यूनिवर्सिटी के सक्सेस स्टोरी की तो इसकी सक्सेस स्टोरी क्या है, तो देखिए सक्सेस स्टोरी की बात करें तो इसमें 530 प्लस फैकल्टीज़ हैं, 3000 प्लस स्टूडेंट जो है एकदम सही से पास आउट कर चुके हैं, तीस हज़ार प्लस मतलब पास आउट नहीं कर चुके हैं, तीस हज़ार स्टू-, तीन हज़ार स्टूडेंट प्रेजेंट टाइम में एक ईयर में पढ़ते हैं। उसके बाद तीस हज़ार स्टूडेंट निकल चुके हैं, साठ डिपार्टमेंट है इसमें और चालीस चार हज़ार बेड्स हैं। जो हॉस्पिटल के लिए बेड्स चाहिए वो चार हज़ार बेड्स हैं। यूपी के किसी भी हॉस्पिटल में इतने बेड्स नहीं हैं जितने KGMU में है। उसके बाद और देखते हैं, देखिए वीडियो स्किप ना करिएगा, लास्ट में बताया जाएगा कि फ़ीस इसकी कितनी है, किस चीज़ के लिए आप कैसे करेंगे। थोड़ा हम इसके बारे में बेसिक जान लें जिससे कि यदि हम एडमिशन लेते हैं कोई इसके बारे में पूछे हम कुछ बता सकें। ये देखिए यूनिवर्सिटी का व्यू है जो चल रहा है, देखिए ये यूनिवर्सिटीज का व्यू है, ये यूनिवर्सिटी का व्यू है लखनऊ के। और ये देख लीजिए ये यूनिवर्सिटी का इमेज है जो कि यूनिवर्सिटी की फ़ोटो है। आप देख लीजिए किस तरह यूनिवर्सिटी है। उसके बाद और कुछ इमेज आपको दिखा रहे हैं हम, देखिए कुछ इमेज और है, ये देखिए कुछ इमेज और है। और आपको बता दूं इस कैंपस में आपको मंदिर भी मिल जाएगा। अब चलिए हम अपने मेन टॉपिक पर चलते हैं कि BSc nursing में एडमिशन कैसे लें और इसकी फ़ीस कितनी है, सीट कितनी है, उसके बाद हॉस्टल की सुविधा क्या है, इन सभी से रिलेटेड चलिए देखते हैं आगे। कि हम बात कर रहे हैं KGMU lucknow का, तो देखिए इसका जो कोड है ये कोड है। उसके बाद KGMU lucknow, अब देखेंगे इसमें सीटें कितनी हैं। सीटों की बात की जाए, देखिए लखनऊ में लोकेटेड है, गवर्नमेंट कॉलेज है, इसमें बॉयज़ और गर्ल कोई भी एडमिशन ले सकता है। और सीटें कितनी हैं, सीटें 110 हैं। देखिए आप ये सीटें 110 हैं, ये टोटल 110 सीट है। और ये सब देखिए कैटेगरी वाइज सीटें जो है डिवाइड की गई हैं कि किस कैटेगरी में कितनी सीटें हैं, ये कैटेगरी वाइज सीटें डिवाइड की गई हैं।
उसके बाद देखिए आगे मैं आपको दिखा रहा हूँ इसका जो ट्यूशन फीस है, आप प्राइवेट का देख लीजिए। प्राइवेट का ट्यूशन फीस रहता है एक लाख बहत्तर हज़ार, पचहत्तर हज़ार, अस्सी हज़ार। इस, इसका ट्यूशन फीस कितना है? केवल बारह हज़ार। और देखिए आगे देखते हैं हम, उसके बाद ये अदर फीसेस इंक्लूडेड हैं, हम आपको दिखा रहे हैं टोटल कितना है इसका। ये देखिए फर्स्ट ईयर की फ़ीस है, ये ये फर्स्ट ईयर की फ़ीस है, क्या कितना है? अड़तालीस हज़ार सौ रुपये फॉर जनरल कैंडिडेट एंड बयालीस हज़ार सौ रुपये फॉर रिजर्व कैंडिडेट। तो ये अड़तालीस हज़ार जनरल कैंडिडेट के लिए है और बयालीस हज़ार रिजर्व कैंडिडेट के लिए है। और बात की जाए टोटल फोर ईयर की फ़ीस कितनी है, टोटल फोर ईयर की फ़ीस कितनी है, केवल मात्र एक लाख सत्ताईस हज़ार में आपका चार साल का BSc nursing कंप्लीट हो जाएगा और एक लाख अड़तीस हज़ार में रिजर्व कैंडिडेट के का पूरा हो जाएगा। समझ लीजिए ये जो पच्चीस हज़ार फीस का फ़र्क है ये नाम मात्र का है, समझ लीजिए नाम मात्र का है। और देखिए आगे बात करें इसके बारे में हॉस्टल फैसिलिटी, हॉस्टल फैसिलिटी इसमें देखिए हॉस्टल की फ़ीस अलग से ली जाएगी, तो अब देख लीजिए। उसके बाद अगर इसके कट ऑफ की बात करें कितना अंक चाहिए, तो आप लोग जान लीजिए कि अगर आपका 135 प्लस है, 135 प्लस है तभी आपको KGMU मिल सकता है। 135 प्लस पर ही KGMU मिलेगा। उसके बाद जैसे आप राउंड घटता जाएगा, सेकंड राउंड हो गया, थर्ड राउंड हो गया, तो उन सभी में अभी अगली बार जो है 125, 124 नंबर पर KGMU मेरे आँख के सामने मिला था एक कैंडिडेट को 124 नंबर पर, जो कि OBC का कैंडिडेट था, 124 नंबर पर मिला था। तो इस तरह रहा अपने KGMU के बारे में टोटल जानकारी। अगर कोई चीज़ें मुझसे मिस हुई हों तो कमेंट में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और कमेंट बॉक्स में KGMU ज़रूर लिखिएगा, जिससे पता चले कि KGMU के लिए कितने स्टूडेंट हैं जो KGMU चाहते हैं। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं कमेंट करके। धन्यवाद।